आज के वीडियो की टॉपिक ये है फ्रीज की कंप्रेसर को वाइक्यूम करने के बाद गेस डालते समय डिमाख में अपसर एक चीज घूमती है वो होती है जो नीला वाला काटा है उसमें गेड डालने के बाद बैक फ्रेशर फ्रेशर कितनी दिखाना चाहिए इस वीडियो में मैं पूरी लाइफ प्रूप दिखाऊंगा वीडियो को बेलकुल भी कट नहीं करूँगा ताकि आपको बहुत सिंपल और असान तरीके से दिखे और मन की जो डाउट है वो किलियर हो जाए तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एक बात बताता हूँ यह जो मेरी फ्रेस सिंगल डोर की है जिसमें मैंने गैस चार्ज परसो ही की है मतलब प्रॉपरली कूलिंग कंडिशन में है बढ़िया से वर्क कर रही है कंप्रेसर इसके अंदर उतनी ही गैस डली है जितनी प्रॉपर इसमें डलनी चाहिए तो आज की वीडियो में हम इस नीले वाले काटा से आपको चेक करकर दिखाते हैं कि फ्रेसर बंध हालत में और चालू हालत में बेक फ्रेसर कितना दिखाता है वो भी कापी इजी तरीके से उसके लिए हम यहाँ पर एक पाइप का यूज करते हैं देखें इस पाइप के साथ मैं यहाँ पर काटा को लगा देता हूँ काटा लगाने के बाद यह वाल टाइप की होती इसमें थोड़ी से पीन बनी होती है यह वाला जो पीन का साइड है उसकों कमप्रेसर के यह जो चार्जिंग वाल निकाले हैं उसमें लगाते हैं ये पूरे लाइप प्रूफ वीडियो है बिल्कुल भी कटपिट नहीं होनी वाली है नहीं कोई फालतों की बाते हमें आपर करते हैं चलिए दिखाते हैं लाइप प्रूफ तो आपने भी देखा कि गैस फिका रही थी प्रूफली हमने इसमें गैस चार्ज किया हुआ है और यहाँ पर आप इसकी फ्रेशर देख सकते हैं जो की अभी कंप्रेशर बंद है यहाँ पर 60 के आसपास 108 की हुई है कभी कभी 70 या 60 के बीच में भी इस तरीके से फ्रेशर दिखा सकता है बंद कंडिशन में यहाँ पर चेक कर लिजे 60 के आसपास दिखा रहा है दोस्तों अब मैं इस फ्रेश को चालू करके दिखाता हूँ कि बेच फ्रेशर कितना दिखाएगा वो भी आपके सामने ही लाइफ प्रूफ इसके लिए मैं इसकी पिजली की फ्लग वायर को निकालता हूँ और इस फ्लग वायर को बिजली की बोर्ट पर लगाता हूँ देखिए तो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ चालू हो चुकी है काटा देखि कितनी गिरती है जो की बैक फ्रेशर वो भी लाइफ प्रूफ देखते रहें यह काटा जो है कहा तक गिरता है आज आपकी सारे डाउट के लिए सोजाएंगे फ्रेशर बैक फ्रेशर क्या होता है समझेंगे कापे सिंपल और सरल तरीके से वो भी बिल्कूल लाइफ प्रूफ देखिए तो यह जो सुई है लगभग दस की काटे पे जाकर अटकने वाली है देखिए थोड़ा सा और गिरेगी वह देख पारा है क्योंकि हमने इस फ्रेश में प्रॉपर्ली गेस चार्ज किया हुआ है जितनी गेस उसको जरूरत है उतनी ही गेस हमने डाली है तो यहाँ पर आप इसकी मतलब बैक फ्रेशर चेक कर सकते हैं सुई दस पे आकर अटक चुकी है प्रॉपर्ली कूलिंग और आपने अभी देखा कि कंप्रेशर बंध था उस से में जो गेस की जो फ्रेशर दिखा रहा था साट के आजपास दिखा रहा था तो अगर साट के आजपास बंध हालत में गेस चार्ज करते हैं तो चालू होगी तो लगबग सुई दस पे आके अठकेगी वो है प्रोपर कूलिंग और काफी शिंपल और सरल तरीके आपने चेक कर लिया बेख फ्रेशर और फ्रेशर किसको कहते हैं काफी शिंपल काफी सरल तरीके वीडियो अच्छी लगी तो लाइक चेर कीज़ेगा फिर से लाएंगे नई वीडियो नई जानकारी के साथ